Hello guys, welcome YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आहड़ सभ्यता, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको पहले ट्रिक से कुछ पॉइंट बताने वाला हूँ इससे रिलेटेड। अगर ये पॉइंट हम समझ लेंगे तो हमारी जो सभ्यता है वो कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। आगे मैं आपको पूरा क्लियर पॉइंट बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, पहले आप ट्रिक से देखिए। तो यहाँ पर आहड़, यहाँ पर देख सकते हैं आ, पहले क्या आ रहा है आ, तो यहाँ पर आ से आगे जो ए दिखाई दे रहा है इससे हम ऊ भी बना सकते हैं, तीन भी बना सकते हैं। तो ये आकृति हमने ले ली आगे की, ठीक है, आहड़ की। तो यहाँ पर ये आकृति है, न तीन है, न ऊ है, न इससे न ये ए है, ठीक है। ए तो बन ही नहीं सकता। तो ये मतलब एक आकृति है, तो इससे ही हम बनाएंगे आगे। जैसे कि अब यहाँ पर देखिए, अनाज रखने के पात्र, ऊ यहाँ से इस आकृति से देखो ए बन रहा है, अनाज रखने के पात्र, अनाज रखने के पात्र जिसे गोरा कोठे कहलाते थे, ठीक है। उसके बाद ऊ से यहाँ पर उदयपुर बन रहा है, इस आकृति से ऊ बन रहा है उदयपुर, ठीक है। तो ये सभ्यता कहाँ पर है? उदयपुर में है। उसके बाद अक्षय कीर्ति व्यास, इसकी खोज किसने की थी? अक्षय कीर्ति व्यास ने। यहाँ पर ए बन रहा है इस आकृति से, ठीक है। तो उन्नीस सौ तिरपन में की थी, तो यहाँ पर लास्ट में तीन आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं खोज उन्नीस सौ तिरपन में, तो लास्ट में तीन आ रहा है, इस आकृति से मेल खा रहा है। उसके बाद आहेड़ बेड़च ये नदी हैं, तो यहाँ पर आ से इस आकृति से आ बन रहा है। उसके बाद अघाटपुर दौल कुट, ठीक है, धूलकोट, तो ये मतलब आ से आ बन रहा है यहाँ पर, तो ये इसके उपनाम हैं। और उपनाम इसके बनास संस्कृति के, बनास संस्कृति भी इसका उपनाम है, ठीक है, नाम से जानते हैं, बनास संस्कृति के नाम से भी इसे जानते हैं आहड़ सभ्यता को। उसके बाद यहाँ पर उल्टी तपाए जो मर्त बांड है, लाल काला, ठीक है, इसके साथ से मिले हैं यहाँ से, तो यहाँ पर ऊ से बन जाएगा, इस आकृति से ऊ बन जाएगा यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर अपोलो, तो यहाँ पर ए बन रहा है इस आकृति से, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आठ सतर, तो खुदाई खनन के आठ सतर हैं, तो यहाँ पर आ बन रहा है इस आकृति से, ठीक है। तो इस प्रकार से हम इस ट्रिक का यूज कर सकते हैं। यहाँ पर उत्खनन आर सी अग्रवाल उन्नीस सौ छप्पन में किया था, एच डी सांकलिया उन्नीस सौ इकसठ। तो अब देखिए आपको मैं विस्तार से बताता हूँ, ठीक है। अब देखिए आगे आपको मैं विस्तार से बता देता हूँ। अगर आप नोट्स बनाना चाहते हैं तो मेरी तरह आप नोट्स भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इस नोटबुक के अंदर लिख रखा है नोट्स, तो यहाँ पर इस प्रकार से आप बना सकते हैं, नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए हार्ड सभ्यता, ठीक है। तो ऊपर मैंने आपको ट्रिक बताई है, अगर आप याद कर सकते हैं इस तरीके से, अपने तरीके से भी याद कर सकते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पर देखिए राजस्थान के उदयपुर ज़िले में आहड़ नदी के किनारे स्थित है ये सभ्यता, ठीक है, आहड़ सभ्यता। उसके बाद खोज इसकी अक्षय कीर्ति ने उन्नीस सौ तिरपन में की थी। उत्खनन R C Agarwal, H D Sankalia ने किया था। पहले आर सी अग्रवाल ने, उसके बाद एच डी सांकलिया। उसके बाद इसके उपनाम जानेंगे हम, तो उपनाम देखिए क्या है, आघाटपुर, धुलकोट, ठीक है, और ताम्रवर्ती नगरी, बनास संस्कृति के नाम से जाना जाता है इनको, इसको, इसको आहड़ सभ्यता को। उसके बाद यहाँ से गंदे पानी के निकास में काम आने वाली चक्कर कूप के अवशेष मिले हैं, ठीक है। आगे देखिए अगला पॉइंट है, रंगाई छपाई के ठप्पे काले व लाल रंग के उल्टी तपाई के मर्त भांड मिले हैं, ठीक है, ऊपर हमने पढ़ा था उल्टी तपाई के मर्त भांड। उसके बाद आगे है अनाज रखने के बड़े कोठे, जो अनाज रखने के पात्र होते थे उनको यहाँ पर कोठे, गोरे, इन नामों से पुकारा गया है, ठीक है, उनको ही कहा गया है। जो अनाज रखने के पात्र होते थे, पहले कोठे होते थे, अनाज पूरा का पूरा उस कोठे के अंदर डाल दिया जाता था, ठीक है, मकान की छोटी एक टाइप होती थी, ठीक है। तो आगे देखिए आप, अगला पॉइंट है यहाँ पर छह तांबे की मुद्राएं व छह चूल्हे मिले हैं। छह तांबे की मुद्राएं, ठीक है, और छह चूल्हे मिले हैं। उसके बाद छह तांबे की मोहरें व तांबा गलाने की भट्टियाँ मिली हैं, ये साक्ष्य मिले हैं यहाँ से। और छः हज़ार वर्ष पुरानी सभ्यता है ये आहड़ सभ्यता। और जो कालीबंगा थी हमारी, पहले हमने पढ़ा है कल की वीडियो में, तो वो छः हज़ार वर्ष पुरानी सभ्यता थी। ईरानी धूपदानी व जलपात्र मिले हैं, ठीक है। उसके बाद मिट्टी से बने बनासियल बुल की मूर्ति मिली है। तो पीछे हमने पढ़ा है जो बैल की, हमने पीछे जो कुत्ते की पड़ी है मिट्टी से, तो वो मतलब वहाँ पर अवशेष मिले हैं, परंतु वो तांबे के मिले हैं, ठीक है, कुछ। उसके बाद आगे है तांबे की कुल्हाड़ियाँ व अंगूठियाँ व चूड़ियाँ मिली हैं। और एक बीच में यहाँ पर ये पॉइंट हमने छोड़ दिया, पत्थर के सिलबट्टे व मेल उतारने के पत्थर मिले हैं। मैल खोरा होता है, मैल उतारने वाला पत्थर होता है, वो मिला है, ठीक है। इंडो ग्रीक मुद्रा पर यूनानी देवता का अंकन मिला है। इंडो ग्रीक मुद्रा पर यूनानी देवता का अंकन मिला है, ठीक है। और आगे देखिए अगला पॉइंट हमारा, आटा पीसने की चक्की मिली है। आटा पीसने की चक्की यहाँ पर कैसे, जो पहले पत्थर वाली चक्की होती थी घुमाकर आटा पीसा जाता था, ठीक है, तो उसके पार्ट मिले हैं, आटा पीसने की वो चक्की भी मिली है पूरी की पूरी। तो यहाँ से कंप्लीट ये पता चलता है कि भाई आटा पीसने वाली चक्की मिली है, ठीक है। जब खुदाई की, उत्खनन किया तो आगे आया आटा पीसने वाली चक्की भी आई है। और यहाँ पर हमने जो मैल खोरा वो भी देखा है उत्खनन में। तो इस प्रकार से ये सारी चीज़ें आहड़ सभ्यता के अंदर मिली हैं, ठीक है। आटा पीसने वाली चक्की मिली है। उसके बाद उत्खनन के आठ सत्र मिले हैं। जो खुदाई की है, खुदाई करने के आठ तरीके मिले हैं, उत्खनन के सत्र मिले हैं आठ, ठीक है। उत्खनन के आठ सत्र मिले हैं, खुदाई करने के आठ सत्र मिले हैं। उसके बाद देखिए आगे दो तीन मुँह वाले चूल्हे मिले हैं, मतलब कि एक चूल्हे के दो तीन मुँह वाले चूल्हे मिले हैं, मतलब अलग तरीके से वो चूल्हा था, मतलब एक दो एक ही चूल्हे के दो तीन मुँह हो गए, ठीक है, वो चूल्हे यहाँ पर मिले हैं। जैसे कि राख निकालने के लिए अलग मुँह होता होगा उसका, जलाने के लिए ऊपर जो उसकी ऊर्जा है, जो आग है वो मतलब किसी चीज़ को गर्म कर रही है, उसके लिए अलग होता होगा। और जो मतलब हम जो ईंधन डालते हैं जलाने के लिए चूल्हे के अंदर, उसके लिए अलग मुँह होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से अलग अलग तीन दो तीन मुँह वाले चूल्हे मिले हैं, मतलब एक तरफ से राख निकलती है, एक तरफ से हम जो लकड़े हैं वो डालते हैं, या मतलब जो भी ईंधन है जलाने के लिए, जैसे लकड़ियाँ हैं उनको जलाते हैं एक तरफ से, और दूसरी तरफ से राख निकलती है, ठीक है। और एक तरफ उनकी ऊर्जा जो मतलब जो जल रहा है वो ऊपर, जैसे भी कुछ भी बना रहे हैं हम, जैसे चाय बना रहे हैं तो ऊपर वो अग्नि जल रही है वो ऊपर की तरफ निकलेगी, और पीछे की तरफ उसका मतलब जो जला हुआ जो राख है वो निकलेगी, ठीक है। और एक तरफ से हम लकीरें लगाएंगे। तो इस प्रकार से हो सकते हैं दो तीन मुँह वाले चूल्हे, ठीक है। तो यहाँ पर इस प्रकार से मैंने आपको कालीबंगा के बाद दूसरी हमारी आहड़ सभ्यता थी उसके बारे में बता दिया। और ये सभ्यता कहाँ पर है, उदयपुर के अंदर है, ठीक है। तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट लेकर याद कर सकते हो या फिर वीडियो से याद कर सकते हो। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.